उस अंधेरी रात में एक अजीब सन्नाटा था। एक जवान थियोलॉजिस्ट का स्टूडेंट एक राइखस्टैग बिल्डिंग के पास से गुजर रहा था। तभी उसने वहां एक आदमी को जलती मशाल के साथ देखा। उसने तुरंत पास मौजूद पुलिसकर्मी को आगाह किया और पुलिस वहां पहुंची, लेकिन तब तक राइखस्टैग बिल्डिंग झुलस चुकी थी। मरिनस वैन डेर लुबे नाम के इस आदमी को गिरफ्तार किया गया। अधनंगा, धूल, मिट्टी और पसीने से सना हुआ उसे रंगे हाथों पकड़ लिया गया और गिरफ्तार कर लिया गया। जानबूझकर या अनजाने में पता नहीं, उसकी इस करतूत ने हिटलर के आतंक को जन्म दे दिया। उन्नीस सौ इकतालीस से लेकर उन्नीस सौ चौवालीस तक के डेफिनेटिव स्टैम्प्स को राय पोस्ट ने ही जारी किया था, जिसमें हिटलर के चेहरे की तस्वीर थी। ये शानदार दिखने वाले स्टैम्प्स कई अलग अलग रंगों में अलग अलग मूल्य वर्ग के साथ आते थे। बाद में इन स्टैम्प्स पर डॉशे राय यानी जर्मन साम्राज्य नाम को बदलकर ग्रॉस डॉशे राय लिख दिया गया। इसका मतलब होता है महान जर्मन साम्राज्य।
ऑस्ट्रिया जा रही थी। अचानक एक यू एस प्लेन आया और उसने उस पर बॉम्ब गिरा दिया। धमाके की वजह से गाड़ी पटरी से नीचे उतर गई और सारे मेल कार्गो आसपास की जगह में फैल गए। उसके बाद एक और प्लेन आया और उसने नई चिट्ठियों से भरे बैग को वहीं फेंक दिया, जिसमें से हिटलर के खिलाफ प्रचार पत्र थे। जर्मन पोस्टल वर्कर्स ने वहां फैले डाक को समेटा और बिना कुछ जाने वो सारे प्रचारक पत्र पूरे जर्मनी में ऐसे ही बांट दिए। और फिर शुरू हुआ ऑपरेशन कॉर्नफ्लेक्स। इस मिशन के जरिए वो जर्मन पोस्टल सर्विस का इस्तेमाल कर